दोस्तों, वैसे तो हमारे चैनल पे तमाम तरह के वीडियो Transformer के ऊपर पड़े हुए हैं, जैसे कि Transformer का यूज आप कहां कहां कर सकते हैं और इसे कैसे ब्रिज बनाया जाता है, और भी तमाम तरह के जो Transformer के ऊपर कई वीडियो मैंने डाले हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बताएंगे जो भी रनिंग Transformer इन तीन चार तरह के आपका रनिंग जो Transformer होता है उन सभी का प्राइस क्या होता है, कितने रुपए में मिलता है। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये Transformer आपको दो तरह के मिलते हैं, एक मिलता है एल्युमिनियम में और दूसरा मिलता है कॉपर में। तो दोनों को मैं रेट बताऊंगा कि ये दोनों आप खरीदते हैं तो कितने का डिफरेंस होगा। और दोस्तों, जो भी रनिंग Transformer है, देखिए आप कुछ इस तरह से ही Transformer आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ देखिए जीरो बारह सात सौ पचास मिली एम्पियर और बारह जीरो बारह ये सात वायर में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जीरो बारह दो एम्पियर और ये बारह जीरो बारह दो एम्पियर, और भी यहाँ मतलब जीरो बारह तीन एम्पियर, बारह जीरो बारह तीन एम्पियर और भी तमाम सेटों में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर किसी एक दो Transformer का उसके इर्द गिर्द का अगर आपको रेट पता है तो आप और भी Transformer का रेट आप कंफर्म कर सकते हैं। तो आइए देर न करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट और बताते हैं कि इन सभी Transformer का क्या प्राइस होता है, कितने रुपए में मिलता है। सबसे पहले यहाँ जो सबसे छोटा Transformer है उससे हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो सबसे छोटा Transformer है ये हमारा ये कॉपर में है, क्योंकि इसको एल्युमिनियम में लेना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये बहुत मतलब जल्दी अगर छोटा आप एल्युमिनियम में लेते हैं जल्दी से ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ जो कॉपर वाला Transformer है ये जीरो बारह सात सौ पचास मिली एम्पियर। तो ये कंपनी आप मत देखिएगा हमारे यहाँ किसी और कंपनी का है, आपके यहाँ किसी और कंपनी का हो सकता है, लेकिन आप इतना ज़रूर पूछ सकते हैं कि एल्युमिनियम है या कॉपर है। तो ये कॉपर बाइंडिंग है, ये हमको मार्केट में मतलब होलसेल जो हम से मार्केट में हम ख़रीदते हैं वहाँ से हमको ये पचासी रुपये में एक पीस हमको ये मिला हुआ है। और अगर इसे फुटकर में आप ख़रीदते हैं तो आप समझ सकते हैं कम से कम पंद्रह बीस रुपये आपको डिफरेंट मिलेगा। उसके बाद यहाँ देखिए हमारे पास जो सात वायर वाला है ये, ये आप इधर देख सकते हैं चार वायर है और इधर तीन वायर, यानी बारह जीरो बारह, फिर यहाँ जीरो बारह और ये कॉमन है, मतलब जो मेन एसी दिया जाता है। और ये एल्युमिनियम कॉयल में है, ये भी हमारा जो Transformer है ये एल्युमिनियम कॉयल में है। इसका जो हमको प्राइस मतलब जो हमको ख़रीदारी पड़ा है ये दो सौ सत्तर रुपये का हमको ये मिला है। ये तीन एम्पियर में Transformer है। अगर इसका हम कॉपर ख़रीदते हैं तो ये मान के चलिए हमारा जो है तीन सौ से प्लस में हमको ये Transformer मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारे पास है जीरो बारह, ये हमारा है दो एम्पियर, जीरो बारह दो एम्पियर का ये भी एल्युमिनियम बाइंडिंग में है। तो अगर ये भी मतलब कॉपर लेते हैं, एल्युमिनियम लेते हैं तो इसमें ज़्यादा डिफरेंस आपको मिलेगा। जैसे कि एल्युमिनियम बॉडी हम एल्युमिनियम ये कॉयल हमने लिया है तो हमको यहाँ मिला है ये एक सौ सत्तर रुपये का एक पीस, तो एक सौ सत्तर रुपये एक पीस। लेकिन अगर अब इसे हम कॉपर बाइंडिंग में ख़रीदते हैं तो ये कॉपर बाइंडिंग में दो सौ बीस से दो सौ तीस रुपये के आसपास ये मिलेगा। तो दोस्तों मैंने जो भी यहाँ रेट बताए हैं वो सब होल सेल रेट बताए हैं। फुटकर में आप लेते हैं तो आपको दस बीस रुपया ज़्यादा मिलेगा ही। अब यहाँ मैंने दो एम्पियर का बताया, अगर आपको तीन एम्पियर लेना है, तीन एम्पियर लेते हैं अगर आप एल्युमिनियम बॉडी में लेते हैं, मतलब एल्युमिनियम बाइंडिंग में लेते हैं तो ये आपको मिलेगा दो सौ बीस रुपये, दो सौ पंद्रह से दो सौ बीस रुपये के आसपास ही आपको तीन एम्पियर का मिलेगा। लेकिन वहीं आप अगर मतलब कॉपर बाइंडिंग में लेते हैं तो मान के चलिए आपको दो सौ अस्सी से दो सौ नब्बे रुपये के आसपास ये होलसेल में आपको मिलेगा। फुटकर में आप उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उससे मतलब बीस या पच्चीस रुपये ज़्यादा ही मतलब कोई प्राइस मार्जिन रख के बेचता है तो उसके बाद आपको कितने रुपये में प्राइस पड़ेगा आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। वैसे ये पॉपुलर Transformer है, आपके मार्केट में कितने रुपए का मिलता है इसको आप ज़रूर बताइएगा। इसके बाद आते हैं यहाँ देखिए हमारे पास जो बारह जीरो बारह यानी इधर तीन तार इधर दो तार, इसका यूज ज़्यादा करके हम जो होता है वो होम थिएटर में इसका ज़्यादा यूज किया जाता है। और इसका भी जो दो एम, ये दो एम्पियर है तो दो एम्पियर इसका भी जो प्राइस है सेम इसके ही प्राइस की, मतलब ये हमको एक सौ सत्तर रुपये का होलसेल में ये एक पीस मिला है। और अगर सेम यही हम कॉपर बाइंडिंग में लेते हैं तो ये हमारा दो सौ बीस रुपये का एक पीस हमको ये मिलेगा। तो कुल मिला के यहाँ पे जो हमारा जीरो बारह और बारह जीरो बारह सेम एम्पियर है तो सेम प्राइस होगा, चाहे वो दो मतलब दो एम्पियर हो चाहे तीन एम्पियर हो। अगर आपका एल्युमिनियम है तो एल्युमिनियम दोनों का रेट लगभग सेम होगा, कॉपर है तो लगभग दोनों का रेट सेम होगा। तो इस तरह से और भी तमाम Transformer आते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम जो भी रनिंग मतलब ज़्यादा चलने वाले Transformer उन्हीं का रेट हमने बताया है। और अगर किसी और Transformer का आपको प्राइस चाहिए तो आप कमेंट करके बताइएगा, हम उस पर उसके ऊपर भी वीडियो ज़रूर बनाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।